मैं हूं आपके साथ अनुष्का राय और आप देख रहे हैं KOSHI_Alok_News। बिहार के हर जिले में कार्यरत दलित छात्रावास को बंद करने का मामला गर्माता जा रहा है और विपक्ष इसको और हवा देकर लगा हुआ है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। ये बातें बिहार जदयू के प्रदेश महासचिव दलित प्रकोष्ठ के रंजीत पासवान ने कहा। रंजीत पासवान का कहना है कि प्रदेश के तमाम कल्याण हॉस्टल में दलितों की पढ़ाई को लिए रूम उपलब्ध कराए जाते हैं, लेकिन कुछ सालों से सरकार को ये सूचना मिल रही थी कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बिना जरूरत के भी रूम को ले रखे हैं, इसलिए सरकार ने तत्काल इसे सभी दलित हॉस्टल को खाली करने का निर्णय लिया है और उसके बाद जिन छात्रों को सही से हॉस्टल की जरूरत है उन्हें छात्रावास की सुविधा मुहैया कराई जाएगी। रंजीत पासवान ने विपक्ष पर बोलते हुए कहा, विपक्ष का काम ही है तमाशा खड़ा करना।
सरकार की तरफ से एक नोटिस आया है एस टी एस सी छात्रावास को खाली कराने का।
हम्म, हम्म।
और यहाँ का जो स्थानीय नेता हैं ने, उनका तरफ का कहा गया है कि ये सब सरकार का निर्णय आने के बाद काफ़ी मतलब छात्रावास में जो रहने लड़के सब हैं काफ़ी परेशानी होगा और वो कहाँ जाएंगे, क्या इसमें आदेश आया, क्या है ये?
देखिए, वो जो दो महीने से ये मामला चल रहा है, दरअसल मामला यह है कि पटना कल्याण छात्रावास महेंद्रू में कुछ रिपेयरिंग का भी मामला था और मूल रूप से सरकार की यह नीति है, ऐसी बार-बार सूचना मिल रही थी कि जो वेलफेयर हॉस्टल्स हैं पूरे बिहार में, जो अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण छात्रावास है, उसमें विद्यार्थियों के लिए सीटें कम पड़ रही हैं और जो वर्तमान में कैपेसिटी है उससे अधिक उसमें छात्र रह रहे हैं। तो मैं ये नहीं कहना चाहूँगा कि अवैध रूप से रह रहे हैं या वैध रूप से रह रहे हैं, वो तो एक जांच का मामला है। लेकिन जो जेन्युइन रेगुलर छात्र हैं, जो हमारे स्टूडेंट्स जो एस सी एस टी के छात्र हैं, उनको रहने की जगह नहीं मिल रही है और वो बाहर में प्राइवेट लॉज में रह रहे हैं, प्राइवेट डेरा लेकर रह रहे हैं, जो कि हमारे समाज के लिए बहुत ही कठिन है मामला, क्योंकि वो आर्थिक रूप से उतने सबल नहीं हो पाते हैं कि जो बाहर में डेरा लेकर के रह पाएँ। और उसी के दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वेलफेयर हॉस्टल में जो छात्र अपनी पढ़ाई पूरी कर चुके हैं, और मैंने तो कई ऐसे व्यक्तिगत रूप से यह भी देखा है कि जो छात्र सेवा में भी आ गए हैं, कहीं कोई शिक्षक हैं, कहीं कोई किसी सेवा में है, सरकारी सेवा में है, वो भी अभी तक वेलफेयर हॉस्टल को छोड़े नहीं हैं और राजनीति से भी जुड़े हुए हैं। खैर, राजनीति से जुड़ना उनका अपना लोकतंत्र है, अपना अधिकार है, लेकिन राजनीति करने के लिए वेलफेयर हॉस्टल को राजनीतिक अखाड़ा नहीं बनने दिया जा सकता है, क्योंकि वहाँ पढ़ने के लिए छात्र को दिया गया और पढ़ने के लिए सरकार की तरफ से उनको बहुत तरह की सहायता, बहुत तरह की अनुदान, बहुत तरह का मदद वहाँ मिलता है। ये हमारा संवैधानिक प्रावधान है। लेकिन आप उसका लाभ पढ़ाई के लिए ले सकते हैं। वहाँ पर अगर जो रेगुलर स्टूडेंट हैं, अच्छे स्टूडेंट्स हैं, उनको अगर आप मिसगाइड करेंगे और उसको राजनीतिक अखाड़ा बनाएंगे और आपको पढ़ाई से कोई मतलब नहीं है, बल्कि आपको वहाँ पर राजनीतिक बना, का अखाड़ा बनाना है और उसके फलस्वरूप आप जो जेन्युइन छात्र हैं वो मिसगाइड हो रहे हैं, जेन्युइन छात्र डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो सरकार की यही मंशा है कि वहाँ पर जो भी रेगुलर स्टूडेंट है वही रहें। इसके लिए सरकार ने नोटिस निकालने के पूर्व छात्रों से आवेदन भी लिया था कि कौन से रेगुलर छात्र हैं, किस कॉलेज में पढ़ रहे हैं, कहाँ पढ़ रहे हैं, उनका सारा डाटा लिया गया है और उनको पुनः आवंटन भी किया जा रहा है। पटना के हॉस्टल को जो खाली कराया गया है वो एक, उसको आप कह सकते हैं कि रेक्टिफाई किया जा रहा है और उसके बाद वहाँ आवेदन भी लिया जा चुका है, जो जेन्युइन छात्र हैं उनको आवंटन भी किया जा रहा है रूम। ऐसा कहीं कोई बात नहीं है कि दलितों के साथ कोई भेदभावपूर्ण बात है।
बिहार में कितने छात्रावास हैं जो
सभी जिला में है, सभी जिला में।
तो ये इतना दिन से क्यों नहीं सरकार की तरफ से नोटिस आया? अभी जस्ट इधर दो महीना पहले नोटिस आया।
देखिए, जो बातें जब तक संज्ञान में आती हैं तो उसमें वक्त लगता ही है और चूंकि पटना महेंद्रू वेलफेयर हॉस्टल थोड़ा सा ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया था और उसको चूंकि संज्ञान में बातें आई हैं तो फिर उस पर कार्रवाई की जा रही है।
क्या लगता है छात्रावास में ही रहने वाले लड़के सब भी आ, कुछ कोई पॉलिटिक्स से जुड़े हुए हैं, कोई चीज़ से जुड़े हुए हैं, जो काफ़ी कभी कुछ हंगामा के बाद वो
नहीं, ऐसा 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 हमारा कहना नहीं है कि सिर्फ छात्रावास के लड़के ही उसमें इन्वॉल्व हैं। हमने कहा, हमारी पूर्व के बयान को आप अगर ध्यान से सुने होंगे या सुन रहे होंगे तो मैंने ये कहा है कि जो रेगुलर और जेन्युइन स्टूडेंट्स हैं उनके लिए वेलफेयर हॉस्टल है, उनके लिए प्रावधान है, और जिनको पढ़ाई से कोई मतलब नहीं है और कहीं स्टूडेंट्स भी नहीं है वो वहाँ क्यों रहेंगे? तो उसी को जांच करके उनको फिर फिर से आवंटन किया जा रहा है, जो रेगुलर स्टूडेंट है उनको दिया जाएगा कमरा।
सभी सभी जगह जांच चालू है।
नहीं, हाँ बिल्कुल वो चल रहा है। पटना का तो खाली भी हो गया है और पटना में फिर वहाँ पर डेंटिंग पेंटिंग का वहाँ जो काम है, रिपेयरिंग का काम है, वो होने वाला है। वो होकर के फिर से छात्रों को आवंटित किया जाएगा वो। और साथ ही मैं तो ये भी मानता हूँ कि पूरे बिहार में ये काम होना चाहिए, पूरे बिहार में जो भी वेलफेयर हॉस्टल हैं, क्योंकि हमारे जो बच्चे होते हैं बहुत ही सबल नहीं है, बहुत ही कैपेसिटी उनके पास नहीं है कि वो प्राइवेट में रूम लेकर के 2000 4000 का रूम लेकर रहेंगे, और उनको रहना पड़ रहा है बाहर इसलिए कि वहाँ पर जो रूम है, जो उनका रूम है, जो उनका बेड है, वो कोई और लेके रह रहा है जिसको वहाँ रहने की जरूरत नहीं है। तो ये तो होना ही चाहिए।
पर पर विपक्ष तो समझ नहीं रहा है इस बात को लेकर।
नहीं, विपक्ष सब कुछ समझ रहे हैं, विपक्ष अच्छी तरह से जान रहे हैं कि क्या हो रहा है, लेकिन उनको तो मसाला चाहिए।
दलितों को बरगलाने का एक कुछ मुद्दा चाहिए भाई कि, और हमारे जो लोग हैं, जो जेन्युइन लोग हैं, बड़े सरल स्वभाव के लोग हैं, वो बातों में आ जाते हैं, ऐसा कहीं कुछ नहीं है। उनको समझने की बात है कि आखिर अगर पूरे बिहार का वेलफेयर हॉस्टल खाली करा दिया जाएगा तो हम लोग चुप थोड़ी बैठेंगे। हम लोग भी सरकार में हैं तो हम लोग बात करेंगे अपने नेता से, ऐसा नहीं है, हम लोग बात भी कर रहे हैं। हम दलित प्रकोष्ठ से हैं, हमारे प्रदेश अध्यक्ष ने टीम लेकर के कल्याण मंत्री से मिलने का काम किया है और कल्याण मंत्री से मिल करके हम लोगों ने बातें रखी हैं जो हमारे पक्ष की बातें हैं, तो उन्होंने हमें आश्वस्त किया है कि नहीं, ऐसी कहीं कोई बात नहीं है और इस पर सिर्फ वही कार्रवाई हो रही है कि जो जेन्युइन छात्र हैं उनको रूम आवंटन किया ही जाएगा।
मतलब सरकार अभी छात्रों लोग के साथ में है।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
क्या परिचय है सर?
रंजीत कुमार पासवान, प्रदेश महासचिव, दलित प्रकोष्ठ, बिहार प्रदेश।
अभी तक के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहिए KOSHI_Alok_News।